अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए प्यारे बच्चों, आज हम मैथ सेकंड का नौवीं क्लास का सबक नंबर तीन, मुसल्लस ट्रायंगल। इसमें हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, मुसल्लसों की मुतमासिलत कॉन्ग्रेंस ऑफ़ ट्रायंगल्स। आइए प्यारे बच्चों, हम पहले तो मुतमासिल किसे कहते हैं, हम वो समझ लेते हैं। मुतमासिल यानी एक ही जसामत वाले या एक ही लंबाई वाले या एक ही पैमाइश वाले जो है, उनको जो है मुतमासिल कहते हैं। देखिए हमारे सामने सबसे पहले तो दो कताए ख़त नज़र आ रहे हैं, कताए ख़त ए बी और कताए ख़त एल एम। अगर हम एल एम को उठाकर जो है वो कता ए बी पर रख दें और अगर एल एम जो है वो ए बी पर मुंतखब हो जाए तो हम कहेंगे कि ये दोनों कताए ख़त जो है एक दूसरे के मुतमासिल है। हम उसे मुतमासिल के लिए ये वाली अलामत का इस्तेमाल करते हैं और हम उसको इस तरह लिखते हैं और पढ़ते हैं कि कता ए बी मुतमासिल है कता एल एम के। आइए प्यारे बच्चों, उसी तरह अगर हमारे सामने दो ज़ाविये हैं, अगर हम एक ज़ाविये को उठाकर दूसरे ज़ाविये पर रख दें और अगर वो मुंतकफ़ हो जाए उस ज़ाविये पर, तो हम कहेंगे कि ये ज़ाविया जो है दूसरे ज़ाविये पर मुंतकफ़ हो गया, यानी ये एक दूसरे के मुतमासिल है, एक ही जसामत वाले हैं। तो हम उसे भी जो है इस तरह लिखेंगे कि ज़ाविया एक्स वाई ज़ेड मुतमासिल है ज़ाविया पी क्यू आर के। आइए प्यारे बच्चों, अगर हम मुसल्लस देखें, अगर एक मुसल्लस दूसरे मुसल्लस पर रखने पर अगर वो मुंतकफ़ हो जाते हैं तो हम कहेंगे कि ये मुसल्लस भी एक दूसरे के मुतमासिल है और हम उसे इस तरह लिखेंगे और पढ़ेंगे कि मुसल्लस एल एम एन मुतमासिल है मुसल्लस एस टी यू के। तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से जो है वो हम मुसल्लसों की मुतमासिलत देखेंगे और हमने तीन मिसालों के ज़रिए जो है वो इसको समझे हैं। आइए हम इसके आगे जो है दूसरी वीडियो में मुसल्लस किस आजमाइश के बिना पर जो है वो मुतमासिल होते हैं वो देखेंगे। जज़ाकल्लाहु खैर, अल्लाह हाफिज़।